हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसे शख्स की जिनका संगीत की दुनिया में महत्वपूर्ण योगदान है। हम बात करने वाले हैं उस्ताद बिस्मिल्ला ख़ाँ की, जो एक बिहारी लाल हैं और साथ ही साथ यह टॉपिक हमारे कंपटीशन के हिसाब से भी इम्पोर्टेंट है। वो कैसे है यह हम अंत में देखेंगे। हम आज इसलिए बात कर रहे हैं क्योंकि आज ही के दिन 21 मार्च 1916 को बिस्मिल्ला ख़ाँ का जन्म बिहार के बक्सर ज़िले के डुमराव नगर में हुआ था। वे अपने पिता पैगंबर खां तथा माता मट्ठिन बाई की दूसरी संतान थे। उनके बचपन का नाम कमरुद्दीन था, हालांकि वे प्रसिद्ध हुए बिस्मिल्लाह के नाम से। उनके पिता बिहार की डुमराव रियासत के महाराजा के दरबार में शहनाई बजाया करते थे। उनके परिवार में उनके परदादा, दादा, चाचा सभी अच्छे शहनाई वादक थे। काशी में उनके मामा अली बख्श विलायती रहा करते थे। उनके मामा विश्वनाथ मंदिर में शहनाई वादन का काम करते थे। छः वर्ष की आयु में बिस्मिल्लाह अपने मामा के घर काशी गए। उन्होंने शहनाई बजाने की बारीकियां अपने मामा से हासिल की। वे हर रोज़ लगभग छः घंटे तक रियाज किया करते थे। उनकी शादी सोलह वर्ष की उम्र में मुग्गन खानम के साथ हुई। उनके परिवार में कुल छियासठ सदस्य थे, जिनके पालन पोषण का जिम्मा उनके सर था। लेकिन शहनाई को वे अपनी दूसरी बेगम कहा करते थे। उन्हें संगीत की दुनिया में पहली बड़ी प्रसिद्धि सन 1937 में मिली, जब वे ऑल इंडिया म्यूजिक कॉन्फ्रेंस में, जो कि कोलकाता में आयोजित किया गया था, भाग लेने गए। इस आयोजन ने न सिर्फ उन्हीं के भविष्य को चमकाया, बल्कि शहनाई को भी विश्व पटल पर प्रसिद्धि दिलाई। यहाँ से वे कभी पीछे नहीं मुड़े। इसके बाद उन्होंने विदेशों में भी शहनाई की धुन फैलाई। उन्होंने फिल्मों में संगीत देने का काम भी किया, जिसका बेहतरीन उदाहरण गूंज उठी शहनाई है। वे गंगा यमुना संस्कृति के एक नायाब उदाहरण थे, जिनका धर्म सिर्फ संगीत था। वे बाबा विश्वनाथ मंदिर में जाकर तो शहनाई बजाते ही थे, साथ ही साथ तथा साथ ही साथ पांच वक्त के नमाजी भी थे। उन्होंने अपने जीवन में एक से बढ़कर एक सम्मान हासिल किए, जैसे वर्ष 1961 में उन्हें पद्मश्री मिला, 1968 में पद्म भूषण, 1980 में पद्म विभूषण तथा उन्नीस सौ चौरानवे में उन्हें संगीत नाटक अकादमी मिला। लेकिन वो वे यही नहीं रुके, उन्होंने 2001 में भारत रत्न भी प्राप्त किया।
लेकिन 21 अगस्त 2006 को उन्होंने दुनिया को अलविदा कह दिया। तो ये था बिस्मिल्ला ख़ाँ के जीवन का परिचय। लेकिन अब हम बात करेंगे कि वे तीसरे ऐसे म्यूजिशियन थे जिन्हें भारत रत्न प्राप्त हुआ। उनके अलावा रविशंकर जो कि सितार वादक थे, भीमसेन जोशी जिन्हें 2009 में मिला, है ना। तो ये तीनों ऐसे म्यूजिशियन थे जिन्हें भारत रत्न प्राप्त हुआ। लेकिन अगर हम देखें कि ओवरऑल म्यूजिक में किन किन लोगों को मिला, तो सबसे पहले नाम आता है एम एस सुब्बुलक्ष्मी का, जिन्हें उन्नीस सौ अंठानवे में भारत रत्न प्राप्त हुआ। लता मंगेशकर का भी नाम आता है जिन्हें 2001 में भारत रत्न मिला। रविशंकर का नाम भी आता है जिन्हें 1999 में मिला, और भीमसेन जोशी का भी आता है जिन्हें 2009 में भी, नौ में मिला। तो ये था आज के टॉपिक के बारे में। अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी करें। Thank you.